दो हैंडल है गाड़ी में। जदीद नफर इजी सवी तालीम।
إيه.
هذا गियर, هذا ब्रेक, बाद में नहीं ब्रेक, इधर भी गियर है उधर भी गियर है। यल्ला मशकूर।
ये ड्राइवरी सिखाता है, नए आदमी को तालीम देता है।
बेल्ट है लाजिम सवी बेल्ट على طول.
لازم belt هذا ماكو belt.
ايه فكر أول
بعدين هذا بوليس على طول مخالفة.
पुलिस है मुखालफा
فكر شوفير.
अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। दोस्तों, इस वीडियो में हम बताएंगे न्यू ड्राइवर की ट्रेनिंग में कितना खर्चा आता है एक दिन का। दोस्तों, Kuwait में नए ड्राइवर की ट्रेनिंग कैसे होती है। देखिए दोस्तों, सामने गाड़ी है, ये ट्रेनिंग हो रही है नए ड्राइवर की। जो भी आते हैं नए ड्राइवर, उनको ट्रेनिंग यहाँ पे दिवाया जाता है 5 दिन, 7 दिन, 1 हफ्ता तक। इस तरह किसी ने वीडियो अभी तक नहीं बनाया होगा। सबसे ज़्यादा अरब कंट्री में ड्राइवर के जॉब में आते हैं और वो डरते हैं कि हम वहाँ जाएंगे गाड़ी चला पाएंगे या नहीं। डरना भी दोस्तों जायज़ है, क्योंकि यहाँ पे स्टीयरिंग उल्टी होती है और रोड भी उल्टा होता है और कहीं भी जाते हैं तो रास्ता भूल जाते हैं। उनको यहाँ पर आकर लोकेशन यूज करना चाहिए। लोकेशन से वो चलते हैं तो कभी रोड नहीं भूलेंगे। एसी चलाना है तो एसी चला लो। आप फर्स्ट टाइम Kuwait आ रहे हैं तो आपको पहले गाड़ी सिखाएंगे। सिखाने वाला बाहर का आदमी आता है, वो आपको 5 से 8 दिन तक ट्रेनिंग देगा। ट्रेनिंग देने के बाद आपका लाइसेंस बनेगा, उसके बाद कपिल आपको गाड़ी देगा। जो पहली बार Kuwait आ रहे हैं उनके लिए वीडियो बनाया है मैंने। यहाँ आने के बाद उनको यहाँ पे गाड़ी सीखना होता है। इसका खर्चा जो भी है वो कपिल देगा और डेली के 10 दिनार खर्चा है। 2 घंटा गाड़ी सिखाता है, 10 दिनार ये लेके जाएगा। ये नए ड्राइवर आया है अभी इंडिया से और गाड़ी चलाने में यहाँ पे डर रहा था।
सवी اثنين स्टीयरिंग हाँ لايك اوف يلا على طول سوي جان 100 100.
दोस्तों, आप भी आ रहे हैं Kuwait में हाउस ड्राइवर में, नए हैं, पहली बार आ रहे हैं तो डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको गाड़ी चलाना अच्छे से नहीं आता है तो Kuwait में इसको ट्रेनिंग दिलाते हैं। आपका कपिल आपको ट्रेनिंग दिलवाएगा। एक दिन का 10 दिनार पड़ता है, इंडिया के करीब 2500 रुपये पड़ेंगे एक दिन का, और एक हफ्ते तक गाड़ी सिखाएगा ये। इसको बोलते हैं मदरसा कोचिंग।
एक हफ्ता गाड़ी चलवाएगा आपसे और वो बैठेगा साथ में, वो कंट्रोल आप नहीं कर पा रहे हैं तो वो गाड़ी कंट्रोल करेगा और आपसे बताता रहेगा, ये सिग्नल पे रोकना है, इतनी दूर पहले आपको रोकना है, इस लाइन पे चलना है, इतनी दूर पहले आपको ब्रेक मारना है, गोल चौक पे आपको रोकना है। ये सामने देखिए पीली पट्टी है, ये यहाँ पे आपको गाड़ी रोक के देना है। अगर इस गोल चौक के बीच में कोई गाड़ी चल रही है तो पहले वो जाएगी फिर आपको जाना है। सारी बात वो अच्छे से समझाएगा आपको। ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद आपको लेके जाएगा लाइसेंस बनवाने के लिए। असली मुकाबला तो वहाँ पे होगा। वहाँ पे आपको किसी फुटबॉल से टच नहीं करना गाड़ी, एंटीग्रेटर चला के मोड़ना है और खड़ा होकर सामने देखता रहेगा। इसके बाद ही आपका ड्राइविंग टेस्ट पास होगा, इसके बाद लाइसेंस बनेगा। इसको बोलते हैं दोस्तों अरबी में तालीम देना, सिखाना। तो ये आपको सिखाएगा। सिखाने के बाद आपका जब टाइम पूरा हो जाएगा 5 से 8 दिन तक, इसके बाद आपको लाइसेंस बनाने के लिए लेके जाएगा। असली ट्रेनिंग तो वहीं पर होगी। आपको गाड़ी स्पीड में चलाना है, वहाँ पे स्लो चलाना है, बैक करना है, लेफ्ट राइट ले जाना है गाड़ी को, और बहुत ही कम जगह में आपको गाड़ी वहाँ चलाना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पार्किंग देखना है आपको। पार्किंग में बहुत हिसाब से गाड़ी लगाना है। पार्किंग में खड़ी गाड़ी कैसे निकालना है बाहर, अच्छे से वो समझाएगा। दोस्तों हर गाड़ी एक तरह की नहीं होती हैं। ये दूसरी गाड़ी है, इसमें देखिए टेलीफोन सिस्टम भी है पूरा हैंडल में ही, स्टीयरिंग भी आपको मिलेगा। और इधर को मैं आपको गियर दिखाता हूँ। इसके गियर दोस्तों नीचे बैठे हुए हैं। गाड़ी जब आप स्टार्ट करेंगे तभी गियर बाहर आएगा। ये है गियर। तो गाड़ी स्टार्ट होने के बाद गियर बाहर आता है। PRNDS तो सेम वैसे लिखा हुआ है दोस्तों। ये तो सभी को पता है दोस्तों, जो ड्राइवर है उनको पता है गियर के बारे में, लेकिन हर गाड़ी में गियर अलग होता है दोस्तों, ये बता रहा हूँ मैं। इसमें गियर नीचे है, जब ये स्टार्ट हो जाए तो गियर बाहर आएगा।
सो इतने स्टीयरिंग है।
और ये डबल स्टीयरिंग है दोस्तों, ये सिखा रहा है, अरबी है ये दोस्तों।
हाँ।
ये मदरसा कोचिंग है, डेली का ये 10 दिनार लेता है, जो कि इंडिया के 1 दिनार 255 रुपये 58 रुपये इस टाइम बन रहा है। और 2 घंटे में ये आपको पूरा Kuwait घुमाएगा, पूरे हाईवे पे चलवाएगा, पार्किंग में लगवाएगा गाड़ी कि पार्किंग कैसे करना है, सिग्नल पे कैसे रोकना है, यू टर्न कैसे मारना है, हाईवे पे किस नंबर पे आपको चलना है, किस पट्टी पे चलना है, कितनी स्पीड चलना है। कुवैती लोग भी इसी गाड़ी से सीखते हैं। डबल स्टीयरिंग की गाड़ी होती है सिखाने वाली। लेडीज़ को लेडीज़ सिखाती है, जेंट्स को जेंट्स सिखाता है। और हम लोग आते हैं इंडियन, बंगाली, पाकिस्तानी, आप किसी कंट्री से भी आते हैं, आपको ड्राइविंग कम आती है तो यहाँ पे आपको सिखाया जाता है। गाड़ी चलाने से पहले सीट बेल्ट लगाना ज़रूरी है। यू टर्न मारने से पहले आपको इंडिकेटर देना ज़रूरी है। सारी बातें वो आराम से आपको समझा देगा। 8 दिन में पूरा Kuwait आपको घुमाएगा वो। दोस्तों, ऑटोमेटिक कार चलाने का सबसे आसान तरीका है ये। इसमें डबल स्टीयरिंग है, तो गाड़ी आपको कैसे चलाना है, आपको कैसे बाइक करना है, पार्किंग में कैसे लगाना है, सारी बातें आपको समझा देगा। 8 दिन आपसे गाड़ी चलवाएगा, हाईवे रोड पर गाड़ी चलवाएगा, लोकल रोड पर गाड़ी चलवाएगा, आपको ट्रेनिंग में फुल पास कर देगा। इसके बाद आपका लाइसेंस बनने के लिए जाओगे आप, वहाँ पे आपको टेस्ट देना पड़ेगा। वहाँ पे कोई आपको बोलेगा नहीं गाड़ी किस तरह चलाना है, आपको गाड़ी में बैठना है, सीट बेल्ट लगाना है, किसी साइड आपको मुड़ना है दाहिने बाएँ तो उसमें आपको इंडिकेटर देना होगा। और फुटबॉल बहुत कम जगह होता है, गाड़ी आपकी उसमें जा पाएगी, उसमें आपको गाड़ी लेकर जाना है। फुटबॉल में गाड़ी टच नहीं होनी चाहिए।